आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं SBI bank credit card के रिवॉर्ड्स पॉइंट को हम कैश में Convert कैसे कर सकते हैं और एक रिवॉर्ड पॉइंट कितने रुपए का बनता है और आप भी अपने SBI Credit Card के रिवॉर्ड पॉइंट को कैसे कैश में Convert कर सकते हैं, यही सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने SBI card app को हमें इस तरीके से ओपन कर लेना है। SBI card app को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे इस ऐप में शो होने लगेगा। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं, SBI reward point को रिडीम करने के लिए SBI card app में हमारा अकाउंट होना चाहिए। अगर आपको इस ऐप में Account Create करना नहीं आता है तो वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसके बाद आप इस ऐप में अकाउंट बना पाएंगे। तो चलिए सिंपल से हम इसमें लॉगिन कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो SBI card app में हमने लॉगिन कर लिया है और ये हमारा SBI bank का ये क्रेडिट कार्ड है, इसका डैशबोर्ड यहाँ पर शो हो रहा है। तो हमारे इस कार्ड की जो टोटल लिमिट है वो सोलह हज़ार रुपये है, जिसमें से अवेलेबल है बारह हज़ार रुपये और हमारा जो आउटस्टैंडिंग है जो हमने यूज़ कर रखा है वो लगभग चार हज़ार रुपये हमने यूज़ कर रखे हैं। और गाइज इस कार्ड के जो अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट है वो सैंतीस सौ चौरासी है। तो गाइज चलिए अब हम आपको बताते हैं हमारे क्रेडिट कार्ड के ये जो रिवॉर्ड पॉइंट है, इस रिवॉर्ड पॉइंट को हम कैश में मतलब रुपीज में हम कैसे Convert कर सकते हैं। डायरेक्टली हमारे ये जो बैलेंस है ये हमारे SBI के क्रेडिट कार्ड में ही आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पर नीचे की साइड हमें एक ऑप्शन शो होगा मोर का, यहाँ पर हमें सिंपली क्लिक कर लेना है और यहाँ पर लास्ट में हमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मेल बॉक्स का, यहाँ पर हमें इस तरीके से क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो जब आप मेल बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो होगा कंपोज का, सिंपली यहाँ पर कंपोज ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कंपोज पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये लोड लेगा और यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो हमें चार्जेस रिवर्सल का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर हमें क्लिक कर लेना है और अदर्स वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करके कंटिन्यू विद ईमेल पर हमें क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको एक मेल टाइप करनी होगी, तो मेल में क्या टाइप करना होगा वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। ऑलरेडी मैं मेल भेज चुका हूँ SBI card को, तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से क्लिक कर लिया है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से मेरी ये जो मेल है ये ओपन हो रही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पर टाइप करा था I have three seven eight four SBI card reward point. तो जो जितने भी आपके रिवॉर्ड पॉइंट आपके अकाउंट में है उतने रिवॉर्ड पॉइंट आपको यहाँ पर टाइप कर देने हैं। Please convert this point to balance, तो इसका मतलब ये है मेरे जो पॉइंट है ये बैलेंस में Convert कर दिए जाएं। तो फिर उसके बाद चौबीस घंटे के अंदर मुझे एक मेल रिसीव हुई SBI card की तरफ से, जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट हमारे Convert होंगे, दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट बनेंगे पाँच सौ रुपये, जो कि डायरेक्टली हमारे SBI card में ही आ जाएंगे। और साथ ही साथ एक निन्यानवे रुपए की यहाँ पर रिडेम्पशन फीस कट होगी प्लस जीएसटी। तो गाइज यहाँ पर मैं आपको बता दूं एक रिवॉर्ड पॉइंट लगभग पच्चीस पैसे का होता है, तो दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट पाँच सौ रुपए के ये बन रहे हैं, जिसमें से निन्यानवे रुपए की यहाँ पर फीस कट हो जाएगी। तो लगभग चार सौ रुपए ही हम मान सकते हैं। तो ये बैलेंस हमारा Convert हो जाएगा। जब ये मेल रिसीव हो जाएगी तो हमने मैंने यहाँ पर क्या रिप्लाई करा, मैंने यहाँ पर लिखा था please redeem two thousand reward point into five hundred rupees in card. तो दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट पाँच सौ रुपए Convert होने चाहिए मेरे कार्ड में। तो फिर उसके बाद मुझे कुछ घंटों के बाद एक और मेल रिसीव हुई जिसमें लिखा हुआ है कि जो हमारे दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट हैं वो पाँच सौ रुपये यहाँ पर Convert हो चुके हैं और पाँच सौ रुपये जो है वो दो दिन के अंदर टू वर्किंग डेज में हमारे एस बी आई कार्ड ऐप में आ जाएंगे। तो फिर उसके बाद मैं यहाँ पर बैक जाकर आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से मैंने बैक करा, बैक करने के बाद पाँच सौ रुपये सक्सेसफुली मेरे एस बी आई के क्रेडिट कार्ड में आ गए हैं। तो दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट कट चुके हैं, सत्रह सौ चौरासी यहाँ पर रह गए हैं और अवेलेबल बैलेंस मेरा साढ़े बारह हज़ार रुपये हो गया है और आउटस्टैंडिंग बैलेंस भी मेरा चौंतीस सौ निन्यानवे रुपये अब रह गया है। पाँच सौ रुपये ऐड हो चुके हैं। मैं आपको लाइव ट्रांजैक्शन में भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक करा, माई अकाउंट पर क्लिक करा, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पर मैंने क्लिक करा और यहाँ पर मैं आपको डेट सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। अप्लाई कंफर्म हमें यहाँ पर कर देना है। तो गाइस देखिए, सबसे पहले तो निन्यानवे रुपए की एक रिडेम्पशन फीस कट हुई, उसके बाद सत्रह रुपये बयासी पैसे का एक इंक्लूडिंग चार्ज कट हुआ जीएसटी का। फिर उसके बाद पाँच सौ रुपये जो है रिडेम्पशन, जो हमने रिवॉर्ड पॉइंट Redeem करे थे पाँच सौ रुपये, वो हमारे एसबीआई कार्ड में आ गए। उसके बाद निन्यानवे रुपये जो शुरू में कट हुए थे वो वापसी आ गए हमारे कार्ड में और सत्रह रुपये बयासी पैसे जो कट हुए थे वो भी वापसी आ गए और एक सौ सोलह रुपये बयासी पैसे वो भी हमारे अकाउंट में आ गए वापसी। उसके बाद सत्रह रुपये बयासी पैसे और निन्यानवे रुपये दोबारा से कट हो गए, मतलब एक सौ सोलह रुपये बयासी पैसे बाद में कट हो गए। उसके बाद पाँच सौ रुपये का हमें बेनिफिट हो गया, पाँच सौ रुपये रिवॉर्ड पॉइंट Convert होकर हमारे एस बी आई अकाउंट में आ चुके हैं, जो कि मैंने आपको बताया। तो गाइस देखिए, हमारे पास से क्या जा रहा है रिवॉर्ड पॉइंट Redeem करने पर ये जो निन्यानवे रुपए का जो चार्ज कट रहा है इसमें हमें कोई नुकसान भी नहीं हो रहा है, क्योंकि पाँच सौ रुपए बदले में हमें रिवॉर्ड पॉइंट के बदले में मिल रहे हैं। तो गाइस देखिए, इस कार्ड को हम ऑनलाइन ऑफलाइन शॉपिंग में, रिचार्ज बिल पेमेंट में जितना भी हम यूज करते हैं उसके बदले में हमें रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। जितना ज्यादा हम क्रेडिट कार्ड को यूज करते रहेंगे उतने ही ज्यादा हमें रिवॉर्ड पॉइंट भी मिलते रहते हैं और उन रिवॉर्ड पॉइंट को हम Cash में Convert कर सकते हैं और वो जो बैलेंस है वो हमारे कार्ड में ही आ जाता है। तो गाइस देखिए, अब रिवॉर्ड पॉइंट बचे हुए सत्रह सौ चौरासी यहाँ पर रह गए हैं। अगर ये फिर से दो हज़ार हो जाएंगे तो दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट फिर से हम पाँच सौ रुपए में Convert कर लेंगे, फिर से हमारा बैलेंस हमारे एस बी आई कार्ड में आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो, मेरा ये एच डी एफ सी बैंक का ये क्रेडिट कार्ड है और इसको यूज करने पर ग्यारह सौ रिवॉर्ड पॉइंट मुझे मिल गए थे। तो ग्यारह सौ रिवॉर्ड पॉइंट को जब मैंने Convert करा रुपीज में तो वो ग्यारह सौ रुपए ही बन गए थे। एक रिवॉर्ड पॉइंट इसका एक रुपए के बराबर होता है, तो मैंने उसको Redeem कर लिया था। इस टॉपिक पर मैंने वीडियो भी बनाई थी, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद H D F C reward point को आप रुपीज में Convert कर सकते हैं। तो गाइस देखिए, जब से मैंने ये क्रेडिट कार्ड्स को बनवाया है तब से मुझे बेनिफिट ही हो रहा है। पहला तो ये, हमें किसी से पैसा उधार लेने की जरूरत नहीं है, हम इससे कोई भी रिचार्ज बिल पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन हम इससे शॉपिंग कर सकते हैं और एक महीने के बाद हम इसकी पेमेंट कर सकते हैं। और जितना ज़्यादा हम इस क्रेडिट कार्ड को यूज़ करते हैं उतना ही हमें ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं और उन रिवॉर्ड पॉइंट को हम Cash में Convert कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड बैलेंस में हम Convert कर सकते हैं, जो कि इस वीडियो में आपने देखा। तो गाइस इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताए हुए इस तरीके से S B I bank के क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को आप रुपीज़ में Cash में आप Convert कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो Like और Share कर देना और चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.